मैं अमकार मैं तो तब की बाद करा चप्र दिन था डरा जम दर्दी थी नाकाश जम न सूरिता न चंदर्मान नम जाई थी नम जाई यह समय अउमन्ने के जन से बहुत पहली है तब के वाई शूनी था प्रकाश्य अदर्दार तोंगी यक्षिजों के उसाद इस शूनी रपी रखने था क्योंके रखनों ने तो बहुत बाद में जाई लिया क्योंके प्रकाश्य शब्दों की बाँ करता है और मैं आश्यों के बनने से तहीं कि बाद करता तदक कि बाद जब कुछ भी था कुछ भी था बस एक स्वर्दा जो सन्नाड के अथास पर तैरा था सन्नाडा जिसका अगों रंग नरू उसके विश्य तो सोच नहीं समावनें क्योंकि सोच तो सीमित है समय की तुरी से भाई हुए प्रमाट के सीमावने करके बाद जाने सकते इसलिए एक बन जादी अपनी सोच की चौकट अलेट कर और आखे मंद करके देख और मंद के काई अलाक्र सुआ मैं आदिया हाद हूँ मैं सर्षत्यान मैं सराशीजी का वेटी का मैं सर्षत्यान मैं सराशीजी का साथ वे गरूप जो पंचान है, उस्वरूप का प्रतेश्ट शार के स्वार करता हूं ओम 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 शिवा है जो ओम खोर थे कि पूझ मिग्ष ठाश्डश पी क्यार भालित करता अए सिर्द आश्ड शारton , व्रतेशीव, नहीं कि इलिए दाउर्स्ट। ए लिए ए आज师्युण करते हूं ए शिओ किस्स्युआ क्कि को आफ। श्रूप बादेन woven नो को यह जिएुआ को अधि wellbeing तुम्हेरा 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 करता हूँ हे सर्व शक्तिमान और इस होने और ना होने के बीच क्या है? ओने और ना होने के बीच है जो होने वाले है ओम क्यांकोर स्वाज़ारे के बीच ओक सुरुषक्तिमान तो ये बताईए अब हम क्या करतें? क्योंकि यदि आकार गया है तब तो कर्म करना ही होगा तो आप पहले कर्म के बशाशावाएं कर्म वो है जिसका परणाम आनंद हो और सब और सब आनंद क्या है सभी सभी कुछ बना पड़े हैं सुख सुख दुख दुख आनंद प्रकार अंदकार जीवन जीवन प्रिक्त इस शून ये को बना पड़े हैं तो आईए निर्मान कारे आरब गरें आरब अर्थार ना होने से होने का अंकर पूटना आरब है शक्तिमान तो एक और शब बनाए आरब को अगे रहते हैं आरब और अनद तो इस नभीन शब अंत की परभाशा अंत की परभाशा आरंभ बनाएगा तो हे सरुशे प्रिमान आरब का कारे आरंभ करो जिससे मैं अंत का अर्थ समझ सकूँ तो आएगे इरमान कारे आरंभ करें देव अंभाशा अंत का अंत का अंत करें आरब मैं अंत करें कर दो कर दो इस प्रकार संपूर्ण वातावरण में व्यावत शुम्यता को भरने के लिए देवादी देवश्य और माश्य वाले आकाश, वायू, अग्नी, जल, प्रित्वी एवं ग्रेनक्षत्रों की रचनागी तत्पश्यात स्वयों की रचाई गई आनंदपूर इन व्रचनाओं के परमाणों में लैताल, स्पंदन और कति को संतुलित रखने तथा स्रिष्टी में कल्यानकारी तत्वों का समावेश करने के लिए प्रथम छे रागों, बैरव, श्री, बसंत, मेग, मलार वा नटनाराण का स्रिजन किया इसके उप्रांथ शुक्षंकरवा माशिवा ने आदि मित्य आरंब कर अपनी रचनाओं को गतिमान और शक्तिमान बनाया कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लाले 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 की लाले लाले हुआ वंढ आप फटन्यों पर्लाशी न 5 सुखनी घिर्ट वर टान विंग हा फट्रेक्षा स्वाइए परभाई हा ठाहँ हा ठाहँ हाँ भाहँ हार हुआ। कर दो कर दो कर दो ओ नमशिवाई हम कौन हैं यही प्रश्ण हम भी कर रहे हैं कि हम कौन हैं हम कैसे प्रकट हुए हैं हमें किस ने उत्पन किया है हमारा कार है क्या है दाय तुझे क्या है हमारे बाद भी इच्छा जाग्रित हो रही है कि हमारा कर्म और करतर वे क्या है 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 सर्षप्तिमान महेशवर सदाशिक जी के जियोथि स्वरूप के आधियंत का संधान करते हुए श्री ब्रह्माजी और श्रीहरी विश्व veo chee कि आत्रा निरत्तर चन्ति रही इस पीच समय का चक्र घूमता चला गया, कई युब बीद गए परंतु श्री प्रम्हा जी और श्री हरी विश्वो जी सल्व शक्तिमान महेश्वर सदाश्यप जी के जियोती स्तंप के और छोड का पता नहीं लगा पाए जल क्या थल आखाश्या क्या त्रिक्ष जा आपेगो जिसका ओर जोड़ पाना असाव हो जितां तस असाव अंद में दोनों अपने प्रस्थान बिंदु की ओर मुड़े और एक स्थान पर उंकी पहेट हुई प्रमजी ऐसा प्रतीत होता है कि सर्व शक्तिमान वहेश वर सदाश्य अनाधी अनंद हैं तब तो हमेश अन्थान आत्रा छोड़कर सर्व शक्तिमान वहेश वर सदाश्य शिरी सदाश्य से इंद्र करना होका आपका जोदी स्वरूप अपर और अभाले हम आपके आदियंद का पता लगाने हाश वर सब्सक्तिमान वहेश वर सदाश्य शिरी आप हमें अपने स्वरूप का ज्यान कराएं श्री भम्मा जी श्री हरी विश्मुल जी मुझसे युद्पन आप दोनों अब तक मेरे स्वरूप से अन्भिग्य है परिचित नहीं है अपरिचित है मेरी जोती में पहुँचकर आपके अंतर का अंधकार दूर नहीं हुआ इस अंधकार को मिटाने के लिए हमें क्या करना होगा सदाशिव जी मेरे स्वरूप का दर्शन पाने के लिए अखन रूप से मेरा ध्यान करते हुए आप दोनों तब कीजिए तब ही समस्त कारियों का साधन है जुआ क्या है ये सर्व शक्तिमान महेश्वर सदाशिव जी अब हम तब करके ही आपको प्राप्त करेंगे महेश्वर सदाशिव जी हम जहीं करेंगे तब करने से आपकी द्रिष्टी निर्मल होगी और तब मैं साक्षात प्रकट होकर आपका मार दर्शन करूगा अब आ तुनों तब मैं दीन हूँ अम नमाशिवाय ओम नम किवाइ। इनल किवाइ। Om Namah Shiva Om namah Shiva Om Namah Shiva Aum Namah Shivaya आप कौन है सर्वशक्तिमान? आप आप के स्वरूप मर्पत बार देखें, इसका रह से हमाचे हैं। हम है अर्ग नारीशुद। शेव और शक्ति का अभीन रूप अर्धनारिशुद। हाँ श्री अरिविष्णुजी, श्री भमाजी, जिस जोटी स्थम्प का आप अनुम्, युगों युगों तक अनुसंधान करते रहें। वही अर्धनारिशुद। रूप में आपके सामने प्रकट हुआ है। श्यों और शक्ति एक दूसरे में समाय हुए है श्यव में ही शक्ति है और शक्ति में ही श्यव आदीदेव सर्व शक्ति मान, महेशवर, सदाशिव , और आदीशक्ति माँ श्यवा के अर्ध नारिश्वर रूक को == प्रणाम, हमारा तप सफल हुआ, आपके दर्श्य पाकरस, हाम ध्रण्डे हुए, एको हम बहुष्या, आप तोनों, हमारी स्रिष्ठी कामना से उत्पन हुएगें, इसलिए आप तोनों, स्रिष्ठी रचना और स्रिष्ठी पालन का कारी करेंगें। स्रिष्ठी रचना और स्रिष्ठी पालन? आप श्रिष्ठी रचना और स्रिष्ठी पालन? श्रिष्ठी रचना और स्रिष्ठी रचना और स्रिष्ठी पालन? करेंगे जो आगे अर्दिनारिश्वर है अर्दिनारिश्वर शिव शक्ति क्या आप रहनी रूप संसार के लिए पूजने योग है नहीं यह हमारा देविव सात्विक रूप है शिव का संसारों के लिए पूजे रूप श्रिष्टी रचना के पश्चाग कैलाश पर ठकट होगा और आदिशक्ति शक्ति का रूप जानने के लिए आपको श्रिष्टी रचना होने तक प्रतिक्षा करनी होनी है अब आप दुन अपना अपना कारी राभू कीजिए श्री ब्रह्मा जी अब आप ब्रह्म लोग में इस्तित होकर स्रिष्टी रचना कारे प्रारंब कीजिए अवश्य श्री हरी विष्ण जी अब मैं आजियर देवता सर्व श्रिष्टी रचना कारे प्रारंब किया सर्वप्रधम उन्होंने ऊर्द्व आकाश में स्वर्ग लोग की उत्पतिकी स्वर्ग लोग के सिंगासन पर स्वर्ग के स्वामी देवराज इंडर के साथ उनकी सैधार्मणी इंद्राणी शचीट हुए साथ ही प्रकट हुए इंडर के साहय देवतावाद जो अमित शक्ति के दार्ट थे और स्वर्ग की सुंदर अपसराए स्वर्ग रचना के पश्चात ब्रह्मदेव ने साथ समुद्रों से खेरी सब्त द्वीब प्रित्वी की रचना की ये प्रित्वी पर्वतों व्रक्ष लताओं और जहरों से पूर्ण थी प्रित्वी पर भाधि भाधि के जीव जन्तों पशुपक्षी वन प्रदेशों में प्रकट हुए स्वर्ग लोग तथा प्रित्वी लोग की रचना के पश्चात ब्रह्मा ने पाताल लोग तथा नरक के स्थापना की पाताल लोग के साथ ही वहां रहने वाले असुरों की उत्पत्दी हुए तथ पश्चात ब्रह्माने सप्तर्शी वशेश्ट बारीची अत्री अंगिरा पुलाह ग्रतु तथा पुलत से प्रकट की नौ मांचिवां नौ मांचिवां झाल झाल ये सातों रिशी मंत्रकर्ता एश्वर्यवानु दिव्य दृष्टिदारी दीरगायु आदि गुनोस युक्तु धर्म का साक्षात कार कराने वाले तथा गोत्रों की उत्पत्ति करने वाले ऐसे सात गुनोस परिपूर्ण थे अब नब मंदर में अपने अपना अथान काहिं करके विदी दोरा निम्मित कालीपार्ण कूझें ओ नमस्यवानु अहोग है प्रणाम परमपता हो नमस्षिदार हमारे लिए क्या क्या है रख देव काम देव तुम्हारा काली होगा जुगलों में काभी इच्छा उपन करना आव वसंत तुम तकरती में सौंदर्ज तकट करोगे त्रिष्टी के रशना के लिए क्याती आवश्चा अंग है ओम नमस्षिवाद नाराए नाराए नारत अपने मानस्परम्पिता प्रम्भाजी को प्रणाम करता आयुष्मान अवरहरत तुम श्यारी विष्टी के प्रम्भाज के रूप में प्रसित उगर तुम श्यारी विष्टी के रूप में तर्म्भाजी का प्रणात दे हुए संसारियों की विष्टी की समस्या है नाराए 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 थ्रिष्टी में प्रकट होने वाली प्रतम पूरुष् तुम मलू महरा शेहां से चलड़ में प्रतम पूरुष्टी में प्रकट होने वाली प्रतम नारी संसार तुम्हें शक्त रूपा के नाम से सदाय प्रम्भाज हमारे लिए क्या क्या है प्रम्भिता आप दोनों वैदिक तरह सनातन धर्मिक विधी के अनुसार एक दूसरे को पति पत्मी के रूप में जविकार करके मैं तुनी स्रिष्टी द्वारा प्रजोग पत्वी का कारे करना जैसी आपक्या प्रम्भिता ओ नमश्रवाद मेरे लिए क्या गया है प्रम्देव ब्रम्भाजी संथ्या तुम मनुष्यों में यग्यहवन की रुची जगाने इस्ट देवों तथा पित्रों के पती आराज जमा जम पतने के रिए प्रजट कुई तुम धर्म्रशी के आश्रम में इस्थान रहें जैसे आक्या परम्देव की ओम नमस्यवाद यह सथा श्रत आपकी इच्छा से यम ब्रम्मा विश्णू उत्मन हुए सारी स्ष्ठी समष्टी प्रकट हुई आमी समस्थ ज्यान भर्क्ना करा ह Msaread संगीत और विद्याओं के आधी श्रोकते मास अर्च के vocal ज्रपुन नवल्ट्टा सथा संगीत साह्त की देना थमस्त स्विष्टी के प्राणी में चलाने के लिए देवी शुरूपणी एक दिर्शिति को पगट है जिसके अना सस्थी मानों मात्त में विर्ध्या बुद्धी तथा अना असस्थी पगट है इस स्रिश्टी के सजन करता ब्रह्मा जी आपकी तथ सदाश्येव की इच्छा से मैं वीरा पाड़ी सरस्वती आपके सन्मुक प्रकट हुई हूँ मेरे लिए क्या आग्या है इस स्रिश्टी में कला सखी जान विज्ञान एवन समस्त विद्याएं तुम्हारी उपास नजीर से खुँद्धी जे क्या सही मानों आपको विद्या प्रधान करनी मेरे यही काम ना है स्रिश्टी के स्रजन हा ब्रह्मा जी की इच्छा का आदर आवश्य करूंगी इस प्रकार प्रह्मा स्रिश्टी की रचना में इतने आत्मों विभोर हो गए कि वे अपने मानस में उत्पन अपने पुत्र दक्ष को प्रकट करना सर्वता भूल गए तब स्वयम दक्ष ने पीडित होकर ब्रह्मा को कठोर शब्तों में स्मरण कराया मुझे भी प्रकट कीजिए परमपिता आप अपने पुत्र दक्ष को उत्पन करना कैसे बूल गए परमपिता आपके मन में मेरा उत्पन होच चुका है मैं अपने बाहर आने का मार खोजते खोजते आपके चरण के अंगुष्ट तक आप पहुंचा हूँ मुझे भी प्रकट कीजिए परमपिता मुझे भी प्रकट कीजिए दक्ष मैं अपने से उत्पन मार खोजते पुत्र पुत्रियों को देखने में ऐसा भी बोल हुआ कि तुम्हारा थ्यानी देशा है कि अगरे मानास प्रकट प्रकट होने का अधिकारी था परन्तों अपने मेरे यह को एक्षा की आपने ऐसा क्यों किया परमपिता अथुझे स्रिश्टी से प्रजुपत्ति का तायत हुआ सर्प्रथम मनुशत प्रुपा को पूर्ण करना है अतर्व तुम्हारा अंत में प्रकट होना उच्छी है आप ही ने दोई विधान निश्चित किया है परमपिता कि प्रजावपती का पद्थ्वर प्रथम मुझे प्राप्थ होगा अवश्य श्चित हुए हम उस विधान करने का ताथ पर ये किया है परमपिता पहले तुम्हारा गुदा प्रजावपती विलण के मुझे विधिनी स्वगवा तत पच्छा थी तुम गया जाओ पहले ये काली कुन करो सोच के रहे हैं पुद्र दक्ष तुम तो प्रजाबतियों के अधर्श बनने जा रहे है जवाबना आता है तुम्हारा कल्यार हुए जवागे प्रम्पिता और इस प्रकार सृष्टी की तीन प्रदान एवं मूल वृत्तियों में से तामसिक वृत्ति के प्रतिनिदि के रूप में दक्ष ने जन्म लेकर आंकार की वृत्ति को जन्म दिया कालांतर में आंकार की इस तुष्ट प्रवृत्ति ने विश्व की शान्ति को आहत कर शान्ति प्रिय प्राणियों को पेडित किया